हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे लौकी के कोफ्ते, जो कि बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक घिया कद्दूकस कर लिया है ये। इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक और एक कप के लगभग हम डालेंगे इसमें बेसन और एक चम्मच डालेंगे धनिया और आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च। इनको अच्छे से हाथों की हेल्प से हम आपस में मिला लेंगे क्योंकि हमें तैयार करने हैं इसके पकोड़े कोफ्तों के लिए। तो ये मैंने अच्छे से मिला लिए हैं और यहाँ पर मीडियम साइज़ के मैंने ये पकोड़े भी उतार लिए हैं कोफ्तों के लिए। और ये आपको गोल्डन ब्राउन सेकने हैं बहुत ही अच्छे से। और ये बनकर इतने टेस्टी तैयार हुए थे ना, बस आप इन्हें बनाओगे आपको तभी पता चलेगा ये कितने टेस्टी लगते हैं। और पता है आप इन्हें नाश्ते में ऐसे भी खा सकते हैं, एज ए पकौड़ी या पकौड़ों के पकौड़ों के रूप में। तो ये चारों तरफ़ से अच्छे से मैंने सेक लिए थे। तो यहाँ पर लेते हैं हम तेल, लहसुन, प्याज और ये मैंने एक चम्मच इसमें बेसन भी डाला था। बेसन मैंने इसलिए डाला था क्योंकि जो हमारी ग्रेवी होती है वो थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। तो आप ये ट्रिक ज़रूर आजमाना एक बार। और कटा हुआ मैंने टमाटर डाला है, कड़ी पत्ता भी मैंने यहाँ पर डाला था, एक चम्मच डाला है मैंने यहाँ पर हल्दी। उसे अच्छे से मिलाना है। अगर आपके पास कड़ी पत्ता हो तो डाल लेना, नहीं है तो कोई नहीं, स्किप कर सकते हैं। और दोस्तों ये बस अच्छे से हमें पका लेना है चलाकर। और ये मैंने दो हरी मिर्च डाली थी काट कर और डाला है यहाँ पर मैंने आधी चम्मच रेड चिली पाउडर, क्योंकि आधी चम्मच मैंने उसमें भी डाला था जो मैंने पकोड़े बनाए थे। और मैंने एक चम्मच यहाँ पर डाला है धनिया और बस पानी मैंने ऐड कर दिया है एक कटोरा। और इसमें पाँच से छः मिनट तक मैंने ये पका लिया था पानी और हम डालेंगे यहाँ पर अपने कोफ्ते। तो दोस्तों, ये बस आपको छः सात मिनट तक पकाने हैं कोफ्ते डालकर, उसमें ये बन जाते हैं क्योंकि पानी हमने ऑलरेडी पका लिया था, ग्रेवी वाला जो पहले से ही काफ़ी पक गया था। तो ये तैयार है हमारे बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी कोफ्ते। आप देखो, देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं, तो खाने में भी उतने ही टेस्टी थे। यहाँ पर मैंने डाल लिया है धनिया, हरा धनिया। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी रेसिपी प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.